Time velocity graph देखिए ध्यान से। तो पहले तो आपको वेलोसिटी की वैल्यू टाइम के टर्म में लिखनी पड़ेगी। तो आप यह है टाइम वेलोसिटी ग्राफ। देखिए आप जानते हैं कि y is equal to होता है a sine omega t, ये डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन है, और वेलोसिटी होती है जिसको कि आप लिखते हैं dy by D T, ये होगा a omega cos omega t, यानी ओमेगा के पास टाइम है, यानी कि a omega cos two pi by T into small T. अब हम क्या करेंगे, ये वेलोसिटी आई, अब हम क्या करेंगे, स्मॉल टी की वैल्यू रखेंगे, ये एंगल निकालेंगे और ये v की वैल्यू निकाली जाएगी। लेकिन स्मॉल टी की वैल्यू कोशिश करिएगा कि कैपिटल टी के टर्म में आए। तो देखिए मैं पहले ग्राफ बना लेता हूं अपने हिसाब से, मैं ये जनरल ग्राफ बना रहा हूं, गलत बना रहा हूं, पहले समझ लीजिएगा। <clears throat> ये गलत बन रहा है, ये मैक्सिमम वैल्यू होती है और आप जानते हैं कॉस की मैक्सिमम वैल्यू भी वन होती है, साइन की जैसे वन होती है, मिनिमम माइनस वन होती है, तो कॉस की मैक्सिमम वैल्यू भी वन होती है और मिनिमम माइनस वन होती है, ठीक है, वन से ज़्यादा नहीं होती है, माइनस वन से कम नहीं होती है। देखो ध्यान से, ये टाइम है जीरो, ये टोटल है कैपिटल टी, ये टाइम आधा हो जाएगा टी बाई टू, ये हो जाएगा टी बाई फोर और ये हो जाएगा थ्री टी बाई फोर। तो यहाँ से यहाँ तक टाइम रखेंगे हम और उसके अकॉर्डिंग हम वेलोसिटी की वैल्यू निकालने जा रहे हैं। देखिए पहले ग्राफ हम थोड़ा सा एक रफ स्केच बना लेते हैं। ये टाइम है और ये वेलोसिटी है। जब कॉज की मैक्सिमम वैल्यू होती है वन, तो आप एक लाइन मैक्सिमम की खींच लीजिए कि कॉज की मैक्सिमम वैल्यू पे वेलोसिटी क्या होगी और कॉज की मिनिमम वैल्यू पे वेलोसिटी क्या होगी। तो हम क्या करेंगे, यहां पर टाइम रखेंगे और उसके करस्पॉन्डिंग वेलोसिटी निकालेंगे। पहले टाइम रखा जीरो, जब हम यहां पर जीरो रखेंगे तो अब बताइए यहां जीरो रखिए टाइम में तो कॉस जीरो आएगा। कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो वेलोसिटी क्या, अच्छा कॉस जीरो वन होता है, that is the maximum value. तो वेलोसिटी यहां पे क्या आएगी, ए ओमेगा, यानी ये आपकी मैक्सिमम वेलोसिटी आ गई ए ओमेगा। ये वेलोसिटी ग्राफ है, ये ऊपर और नीचे, और ये टाइम हमने ऑलरेडी यहां लिख रखा है टाइम। तो जीरो टाइम पे हमारी वेलोसिटी हो गई ए ओमेगा, ए ओमेगा, यानी जीरो टाइम पे हम यहां पर हैं, ठीक है। अब टाइम क्या रखना है, T by four, T by four.
जब यहाँ टी बाई फोर रखोगे, टी बाई फोर, तो जरा रख के देख लो, cos two pi by T into T by four, जब इसको कैलकुलेट करोगे तो आएगा cos pi by two, cos pi by two की वैल्यू, तो डिस्प्लेसमेंट क्या, वेलोसिटी क्या हो गई, जीरो, यानी हम यहां कहीं आ गए जीरो पे। ये टाइम है टी बाई फोर, हम लिख नहीं रहे क्योंकि कभी कभी ग्राफ थोड़ा अजीब बन जाता है। अब हम टाइम क्या रखेंगे, T by two, T by two. जब यहां पर टी बाई टू रखोगे तो आएगा पाई, कॉस वन एट्टी डिग्री की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन बोले तो माइनस ए ओमेगा। चूंकि minus one is the minimum value of cos, तो हम यहां पर मिनिमम वेलोसिटी पे आएंगे माइनस ए ओमेगा, यानी यहां कहीं हम आ जाएंगे, यहां कहीं आ जाएंगे। अब हम रखेंगे three T by four, three T by four रखेंगे यहां पर। जब यहां पर थ्री टी बाई फोर रखोगे, थ्री टी बाई फोर, तो ये आ जाएगा थ्री पाई बाई टू, बोले तो टू सेवेंटी, कॉस टू सेवेंटी की वैल्यू जीरो जीरो, तो हम यहां फिर आ जाएंगे और अब रखेंगे हम टी, टोटल टाइम, तो टी रखेंगे तो ये टी टी कर जाएगा, कॉस टू पाई की वैल्यू फिर वन आ जाएगी वैल्यू। इस प्रकार से हम वन बोले तो यह जीरो, ये ए ओमेगा, तो इस प्रकार से टाइम रखते जाओ और वेलोसिटी निकालते जाओ इस प्रकार से, तो आपका ग्राफ ऐसे मिलेगा, ऐसे ग्राफ आएगा, यानी ये आपका टाइम जीरो है, जहां पर वेलोसिटी जीरो आ गई है वो टाइम कितना है, टी बाई फोर, तो ये टाइम है टी बाई फोर, जहां पर वेलोसिटी मैक्सिमम है वो टी बाई टू, तो ये टाइम है टी बाई टू, जहां वेलोसिटी है जीरो ये टाइम है three T by four, three T by four, और यहां जहां मैक्सिमम है ये है टी। तो ग्राफ समझ में आया, ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, ठीक है, तो इसे नोट करिए, जरा समझ के लिखिएगा, पहले ग्राफ बना लीजिएगा अच्छा सा। इसके देखिए ध्यान रखिए, कॉस की वैल्यू यहां से स्टार्ट होती है, क्योंकि कॉस जीरो वन होता है और साइन जीरो जीरो होता है, तो साइन जीरो से स्टार्ट होता है, यहां से स्टार्ट होता है। तो ये आपका वेलोसिटी टाइम ग्राफ है। अब लिखिए acceleration time graph, acceleration time graph, graph समझ में आ रहा है कैसे बनाए?
अर्णव साहब हैं आप, समझ में आ रहा कैसे ग्राफ बनाया जा रहा है? ग्राफ का नाम है साइनोसॉइडल ग्राफ कहलाता है, उस, उसको साइन से कोई मतलब नहीं है। ये जो इस प्रकार से वेव चलती है वो साइनोसॉइडल वेव होती है, ये इस प्रकार से ये साइनोसॉइडल ग्राफ कहलाता है, क्योंकि आप कॉज के टर्म में तो कॉजोसाइडल ना कर देना इसका नाम। अब लिखिए एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ, इसको रब कर सकते हैं ना जी, एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ। तो पहले तो एक्सेलरेशन निकाल लेते हैं हम, हमारे पास डायरेक्ट रिजल्ट भी है एक्सेलरेशन का, लेकिन हम निकाल लेते हैं। <clears throat> देखिए एक्सेलरेशन निकालने के लिए आप क्या करते हैं, वेलोसिटी को दोबारा डिफ्रेंशिएट करते हैं, dv by D T, तो आएगा minus A omega square sine omega T. आप ए स-, ए, ए साइन ओमेगा टी को वाई मत रख देना, यहीं पे छोड़ दीजिए इसको। अब आप टाइम रखना शुरू करिए, साफ साफ दिख रहा है साइन का एक इक्वेशन है, A omega sine two pi by T into small T. अब स्मॉल टी की वैल्यू कैपिटल टी के टर्म में रखिए और ग्राफ बनाइए। देखो ध्यान से, जैसा कि टाइम रखना है आपको, टाइम के अकॉर्डिंग अल्फा निकालना है। पहले तो ग्राफ हम देख लेते हैं। ये हमारा एक्सेलरेशन एक्सिस है, ये टाइम एक्सिस है, ये साइन की मैक्सिमम वैल्यू के लिए हमने खींच दिया है, ये मिनिमम के लिए खींच दिया है। ये टाइम है, ये है एक्सेलरेशन। देखिए टाइम रखा हमने जीरो, तो साइन जीरो की वैल्यू जीरो आ गई, एक्सेलरेशन आ गया जीरो, यानी हम जीरो टाइम पे यहां पहुंच गए। यहां पर जीरो टाइम था। टाइम को रखा हमने T by four, T by four पे जरा दिखाई, देखिए इसकी वैल्यू कितनी आती है। <clears throat> टी बाई फोर पे इसकी वैल्यू कितनी आती है, साइन पाई बाई टू की वैल्यू वन होती है, तो वन रखेंगे तो ये माइनस ए ओमेगा स्क्वायर आ जाएगा, यानी कि इस पर हमारा कर्व जो है नीचे जा रहा है, ऐसे ऐसे चला गया है ना। ये यहां पर हम पहुंच गए, ये हमारा ये टाइम कितना था, टी बाई फोर। अब हम कितना रखेंगे, टी बाई टू। जब टी बाई टू रखेंगे यहां पर तो कितना आ जाएगा, sine pi, sine pi zero होता है तो ये जीरो आ जाएगा, यानी हमारा ग्राफ फिर यहां वापस चला जाएगा। <clears throat> ये टी बाई टू है। अब रखेंगे three T by four, three T by four में वैल्यू कितनी आएगी यहां पर, टू सेवेंटी। साइन टू सेवेंटी की वैल्यू टाइम साइन, अ, माइनस वन, तो ये आपका प्लस आ जाएगा ए ओमेगा स्क्वायर। तो हम फिर यहाँ पर पहुँच गए, यहाँ पर आ गए, यहाँ पर हमारी value T three T by four थी। इसके बाद हम टी रखेंगे तो फिर जीरो आ जाएंगे। इस प्रकार से टाइम बढ़ता रहेगा और ये हो जाएगा, ग्राफ फिर वापस लौट के इसी लाइन पे आ जाएगा, ये टी है। तो ये आपका मैक्सिमम एक्सेलरेशन था माइनस ए ओमेगा स्क्वायर इधर निगेटिव में और इधर ए ओमेगा स्क्वायर पॉजिटिव में। तो ये आपका ग्राफ है, टाइम डिस्प्लेसमेंट ग्राफ पहला वाला था, टाइम वेलोसिटी ग्राफ इसके पहले वाला था, और टाइम एक्सेलरेशन ग्राफ ये वाला है। ठीक है, अब लिखिए total energy of a body in simple harmonic motion. Total energy of a body in simple harmonic motion, यानी SHM करती हुई किसी बॉडी के पास कितनी एनर्जी होती है उसे निकालने की कोशिश करेंगे। देखिए जहां पर आप मोशन में हैं तो मोशन के कारण यानी वेलोसिटी के कारण जो आपकी एनर्जी है वो कौन सी एनर्जी कहलाती है? Kinetic Energy कहलाती है। और कहीं पर आप अपनी पोजीशन चेंज कर रहे हैं और कोई है जो या तो आपको रिपेल कर रहा है यानी आपको पोजीशन चेंज नहीं करने दे रहा है, या तो आपको अट्रैक्ट कर रहा है, पोजीशन चेंज करवा रहा है, तो दोनों ही केसेस में आपके ऊपर फोर्स लग रहा है। That force may be force of attraction, that force may be force of repulsion. तो जहां पर फोर्स लगता है और उसकी वजह से हम पोजीशन चेंज करते हैं या पोजीशन चेंज करते वक्त फोर्स लगता है, वहां मुझे वर्क करना पड़ता है और that work is stored in the form of energy, उसको क्या कहते हैं? Potential energy. तो चूंकि हमारा, हमारी बॉडी जो SHM करती है वो जब मीन पोजीशन से दूर जाती है तो उस पर एक रीस्टोरिंग फोर्स लगता है जो बॉडी को रीस्ट-, मीन पोजीशन में लाने का प्रयास करता है। इसका मतलब we have to do work, तो means the body executing SHM has potential energy. तो पहले तो बॉडी के पास potential energy होती है। आपको लैंग्वेज में लिखना पड़ेगा कि why the body is having potential energy. तो आप लिखेंगे when body goes from mean position, uh, to the other position, then, uh, या when body oscillate, uh, towards mean position, then a restoring force acts on the body and we have to do some work. That work is stored in the form of energy. We have language अपने आप लिख लेंगे। अब कैसे इसकी वैल्यू निकाली जाए, देखिए ध्यान से। हम जानते हैं, we know that चूंकि फोर्स निकालना है और फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, तो सबसे पहले तो मुझे एक्सेलरेशन चाहिए। तो we know that the acceleration of the body, the acceleration of the body in SHM, simple harmonic motion में जो बॉडी है उसका एक्सेलरेशन होता है alpha is equal to minus omega square y. अब जब बॉडी मीन पोजीशन से दूर जाएगी तो बॉडी पर एक रिस्टोरिंग फोर्स लगेगा, the restoring force acting on the body, the restoring force on the body. जरा समझिएगा, हम रिस्टोरिंग फोर्स कैसे निकालें। रिस्टोरिंग फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन। तो F is equal to mass into acceleration. Mass हो गया आपका m, एक्सेलरेशन हो गया माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई। ये रिस्टोरिंग फोर्स लगता है। अब बताइए, मीन पोजीशन से मैक्सिमम पोजीशन तक जाने में क्या रिस्टोरिंग फोर्स हमेशा एक ही जैसा रहेगा? हैं? चेंज होता रहेगा। तो अब मजबूरी यह है कि मैं एक साथ एनर्जी वर्क नहीं निकाल सकता। बॉडी को मीन पोजीशन से यहां तक मैं ले गया, अगर यहां से यहां तक फोर्स सेम रहता तो हम फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट कर देते और पूरा का पूरा वर्क निकल आता। लेकिन मजबूरी है कि जब बॉडी मीन पोजीशन से दूर जा रही थी तो उस पर हर जगह मीन जो रिस्टोरिंग फोर्स होता है वो चेंज होता रहता है, तो हम एक साथ वर्क नहीं निकाल सकते। तो क्या करें हम? तो हम भाई रिस्टोरिंग फोर्स भी तो नहीं कैलकुलेट कर सकते। क्या हर जगह कैलकुलेट कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो हम क्या करें? हम क्या करेंगे, छोटा छोटा डिस्प्लेसमेंट करेंगे, D Y D Y D Y D Y D Y, और ऐसे छोटे छोटे डिस्प्लेसमेंट करते करते हुए हम अपनी एक्सट्रीम पोजीशन पर पहुंचेंगे, ठीक है। और टोटल जो वर्क निकला है उसको उठा के ऐड कर देंगे। तो आप लिखेंगे if displacement is dy then the small work done, small work done is given by, इस लैंग्वेज का कोई मतलब नहीं है, इसको अपने आप ही लिख सकते हो, dw is equal to, work की डेफिनेशन क्या होती है? <clears throat> यह आपकी डेफिनेशन इनकम्प्लीट लग रही है।
Yes yes yes, displacement should be in the direction of force. हाँ, मैं थीटा की अगर बात ना करूं तो फोर्स आपके डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन में होना चाहिए, लेकिन यहां क्या हो रहा है कि बॉडी इधर की ओर जा रही है और रिस्टोरिंग फोर्स अपोजिट लग रहा है, तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल कितना आ रहा है, 180 डिग्री, और कॉस 180 डिग्री माइनस वन होता है। तो मैं यहां पर अब बताओ, मैं डिस्प्लेसमेंट को अपोजिट माइनस करूं या फोर्स को अपोजिट करूं? मैं माइनस एफ लिखूं तब मैं डी वाई लिखूं, या मैं एफ लिख के माइनस डी वाई लिखूं? एक्चुअली क्या, क्या सही है दोनों में? अब आप कहेंगे भाई हाँ पक्का, क्यों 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 नहीं, इस, इससे मतलब थोड़ी हम क्या करें, माइनस एफ क्यों, माइनस डी वाई क्यों नहीं? ना, your answer is not fulfilling my desire, what I want वो बताओ। देखो इधर आप फोर्स कौन सा लगा रहे हैं, आप फोर्स यूज कौन सा कर रहे हो, ये वाला फोर्स यूज कर रहे हो ना? क्या, क्या जो ये फोर्स यूज कर रहे हो इसी फोर्स के अलोंग आप चल रहे हो? नहीं, इस फोर्स के बराबर आप अपोजिट फोर्स लगा रहे हो, आप अपोजिट लगा रहे हो। भाई you are applying the force against restoring force, that why you have to do work. इसलिए फोर्स को निगेटिव किया जाएगा। समझ में आई बात नहीं आई? हो सकता है आप जो कहना चाहते हो वही कह रहे हो, ठीक है, हाँ, वही कोई, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप माइनस बाहर लगा दीजिए, झंझट खत्म। अपना एग्जामिनर समझे माइनस किसके साथ है, लेकिन एक्चुअली में एफ को माइनस लिखा जाएगा। तो जब यहां वैल्यू रखेंगे फिर माइनस में, तो आएगा आपका M omega square Y D Y. तो मैंने क्या किया, हमने कहा भाई पूरा वर्क मैं निकाल नहीं सकता, तो मैंने मीन पोजीशन से हल्का सा बॉडी को डिस्प्लेस किया और हमने कहा देखो भाई हल्का सा डिस्प्लेस करने से इतना वर्क हुआ, हमें टोटल कितना डिस्प्लेसमेंट करना है, जीरो से लेकर के वाई तक। तो टोटल वर्क डन निकालिए, पहले ये लिखिए फिर हम बात करें। ये ऊपर रब कर सकते हैं ना, एक दो लाइन हम रब करेंगे केवल। <clears throat> तो total work done, total work done in displacing the body from zero to Y, यानी पहले डिस्प्लेसमेंट जीरो था, हम मीन पोजीशन पे थे और फिर हम वाई तक गए। तो W is equal to क्या करेंगे, इस वर्क को मैं इंटीग्रेट कर दूंगा dw को, और यहां पर लिमिट जीरो से y लगा दूंगा। अब वैल्यू रख दीजिए, इसको इंटीग्रेट कर दीजिए। <clears throat> तो आएगा इंटीग्रल जीरो टू वाई, ये आएगा m omega square y d y. M omega square, इसका इंटीग्रल होता है वाई स्क्वायर बाई टू, और इंटीग्रल करने के बाद में बाहर मैं जीरो से वाई लिख दूंगा। हमने कई बार इस प्रकार के इंटीग्रल बताए हैं, याद है? हमने कहा था अगर अकेला dx है और कोई भी x का फंक्शन नहीं है तो उसका इंटीग्रल x होता है, लेकिन अगर dx के साथ x to power n आ रहा है कहीं तो इसका integral x to power n plus one upon n plus one होता है। डिटेल आपको मैथमेटिक्स में बताया जाएगा। अब मैं यहां लिमिट रख रहा हूं। लिमिट का तरीका क्या होता है, पहले अपर लिमिट y रख दीजिए और माइनस लगा के जीरो रख दीजिएगा, तो m omega square by two अलग कर दो, यह आएगा y स्क्वायर माइनस जीरो, तो यानी वर्क हो गया half m omega square y square. और वही, यही एनर्जी आपकी, यही वर्क आपकी potential energy के फॉर्म में स्टोर होता है। अगर कोई ना माने तो आप एक पत्थर का टुकड़ा लीजिए और लेकर के आप छत पे चले जाओ दस मंजिल पे, और नीचे किसी से कह दो कि हम, हम इस पत्थर के टुकड़े को लेके आए हैं और ये एनर्जी इसमें स्टोर है, और वो ना माने तो उसको सर पे फो-, जो है फेंक देना, तो पूरी पूरी एनर्जी के छत जो है सर पे ट्रांसफर हो जाएगी और उसको मालूम हो जाएगा कि वो आप सही बोल रहे हो। और जितना ऊंचे ले जाओगे उतना ज़्यादा वो स्पीड से आके गिरेगा नीचे, उतनी ज़्यादा एनर्जी उसमें ट्रांसफर होगी। सो potential energy क्या होगी, U is equal to half m omega square y square. तो this is the potential energy of the body executing simple harmonic motion, half m omega square y square. यहां कहीं माइनस मैथमेटिकली आ रहा है नहीं, हमें उससे मतलब नहीं है, वो तो मैं जब फाइनल रिजल्ट निकालूंगा तब देखूंगा ना। ये बताओ आप वर्क अट्रैक्शन के खिलाफ अट्रैक्शन हो रहा है कि रिपल्सन हो रहा है आप में? जिधर फोर्स लग रहा है उधर ही जा रहे हो, उधर कहां जा रहे हो, अपोजिट जा रहे हो भाई। देखिए जब आप जैसे मान लिया हम दस मंजिल पे ऊपर हैं, ऊपर से हम फान जाएं सही, जय श्री राम, नीचे आ जाएं, तो ये हमने वर्क किया कि हमको बुलाया गया? हाँ, ना हम आए हैं ना हम, हमको धरती माता ने बुलाया है, तो बुला लिया तो वर्क किसने किया? हमको, हमने वर्क किया, हमको वर्क ऑब्टेन हुआ है। और जो वर्क ऑब्टेन होता है वो कैसा होता है? वो निगेटिव होता है, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं वहां से वापस लौट के आ रहा होता, जिधर रीस्टोरिंग फोर्स लग रहा उधर ही आ रहा होता, तो मुझे वर्क ऑब्टेन होता, ठीक है।
अब लिखिए kinetic energy, kinetic energy. अब देखिए चूंकि Simple Harmonic Motion करता हुआ पार्टिकल एक, अ, मीन पोजीशन के इधर उधर मोशन कर रहा है, it is having the velocity, so it is having kinetic energy. तो आप जानते हैं as velocity of the body जो होगी, velocity of the body in SHM, SHM करती हुई बॉडी का की जो वेलोसिटी का फार्मूला होता है वो क्या होता है, v is equal to omega under root A square minus Y square. आप जानते हैं जब वेलोसिटी होती है तो वेलोसिटी की वजह से जो वर्क करने की कैपेसिटी होती है उसी को हम कहते हैं kinetic energy. ठीक है, तो kinetic energy क्या हो जाएगी, इसको के मान लीजिए, half M V square, value रख दो उठा करके, तो half M omega square A square minus Y square. तो this is the kinetic energy of the body executing Simple Harmonic Motion. Total energy, जब बात करेंगे total energy of the body, तो साफ साफ आप जानते हैं कि दैट इज ई मान लीजिए kinetic energy plus potential energy. तो काइनेटिक आपकी आ गई half M omega square A square minus Y square plus potential plus कर दो इसमें, तो आ जाएगा half M omega square Y square. जब इसको ब्रैकेट को खोलोगे तो देख रहे हैं आप वाई स्क्वायर कैंसिल हो रहा है, तो फॉर्मूला आएगा half M omega square A square, that is total energy of the particle doing Simple Harmonic Motion. ठीक है, अच्छा चूंकि अब as omega is equal to आप जानते हैं टू एन पाई होता है, तो ई इज इक्वल टू एक फॉर्मूला आएगा half M into four N square pi square A square. तो जब कैलकुलेट करेंगे तो आएगा two M pi square N square A square. तो ये आपका, आपकी टोटल एनर्जी का फार्मूला है।
फ्रीक्वेंसी नहीं पढ़ी आपने, सर्कुलर मोशन पढ़ाया गया था आपको, बताया गया था ओमेगा बराबर, हाँ नहीं, हाँ वहाँ न्यू अच्छा बताया गया था। चलिए यहाँ एन कर दो, कोई दिक्कत नहीं। न्यू थोड़ा बड़ा कमर टेढ़ू बनाया जाता है, बड़ी दिक्कत करता है। तो न्यू हम तब बात करते हैं जब लाइट में आते हैं, मजबूरी वहां पर हो जाती है हमारी। अब जरा एक चीज ध्यान से समझें, ये Simple Harmonic Motion है नहीं, वेव हम चला रहे हैं। वेव में ए क्या है यहां पर, एम्पलीट्यूड जितना ज्यादा होगा एनर्जी उतनी ज्यादा होगी, ठीक है। जैसे कोई क्लास में, अब तो खैर टीचर नहीं मारते, पहले हम लोग खूब खाते भी थे और खिलाते भी खूब थे, अब नहीं खिलाते। तो जब कोई इतना बड़ी तेज से मारा तो कहेंगे बड़ा झन्ना गया, घसीट के घंटा मारा। ये घसीट मतलब क्या किया उसने, ए बढ़ा दिया तो एनर्जी बढ़ गई, ठीक है। और दूसरा क्या होता है, ऐसे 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 थड़ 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 है, गाल बजा दिया ऐसे, तो हमने क्या बढ़ा दिया ऐसे ऐसे, तो एनर्जी बढ़ गई। इसको ध्यान रखिएगा इंटर तक। वहां पर जब आपको लाइट की वेव थ्योरी फेल कराई जाएगी तो वहां बताया जाएगा कि आपको इलेवेंथ में पढ़ाया गया था कि एम्पलीट्यूड ज्यादा होगा तो एनर्जी ज्यादा होगी, और वहां सिद्ध मैं कर दूंगा कि मतलब जो भी सिद्ध करेगा कि एम्पलीट्यूड ज्यादा होने पर भी एनर्जी वहां नहीं बढ़ी थी, लाइट की एम्पलीट्यूड बढ़ाई लेकिन एनर्जी नहीं बढ़ी, तो वहां पर वेव थ्योरी फेल की गई थी। तो वहां बताया जाएगा कि आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, तो भूलिएगा नहीं। तो यानी आपने क्या देखा कि ई प्रपोर्शनेट ए स्क्वायर और ई प्रपोर्शनेट एन स्क्वायर, ज्यादा फ्रीक्वेंसी की लाइट तब भी एनर्जी ज्यादा, ज्यादा फ्रीक्वेंसी की वेव, लाइट ना कहिए, ज्यादा एम्पलीट्यूड की वेव तब भी एनर्जी ज्यादा, ठीक है। तो ये एनर्जी हो गई जाकर के of the body executing Simple Harmonic Motion. अब रिस्टोरिंग फोर्स समझ में आ गया क्या होता है, SHM की कंडीशन समझ में आ गई। SHM की कंडीशन क्या होती है कि SHM यानी Simple Harmonic Motion ऐसा मोशन होता है जिसमें पार्टिकल मीन पोजीशन के इधर उधर to and fro move in the linear path, पहली चीज, और the restoring force acting on the particle is always directed towards mean position and proportionate to the displacement. अगर आप रिस्टोरिंग फोर्स को डिस्प्लेसमेंट के प्रोपोर्शनेट कर दें माइनस वाई, ये एक्चुअली में अल्फा कहलाता है, अल्फा प्रोपोर्शनेट माइनस वाई, तो ये प्रूफ हो जाता है कि body is doing Simple Harmonic Motion. तो ये बात समझ में आई।